दुनिया की पांच अनोखी गाडियां जिसे देखकर आपके होश उड़ जाएंगे जेट लीमो तो दोस्तो इसे देखिए ये है एक जेट फ्लेन जिसे मोडिफाई करके एक कार बना दिया है जी हाँ बिल्कुल सही सुना इसमें आम गाडियों की तरह ही चार टायर्स भी लगाए गए है इसके इंटीरियर की बात करें तो वो काफी लग्जरी और शानदार है जिसमें काफी जादा जगह भी मिल जाती है इसमें आठ से दस पसंजर आसानी से बैठ सकता कार को चलाने के लिए इसमें लगाया गया है जी एम वोटेक वी एट इंजन कैडिलैक होट टब ये कार काफी शानदार और अनोखी है जो आप इसे देखने के बास समझ गए होंगी ये एक कैडिलैक कार है जिसे मोडिफाई करके इसमें एक बाटब बना दिया है अगर आप बाटब या फिर पूल में रहना पसंद करते हो तो ये कार आपको काफी पसंद आएगी अगर आप इस कार में बैठते हो तो आप काफी special feel करोगे और साथ ही आप कार को चलाते समय पानी का मज़ा भी ले पाओगी बनाना कार आपने केला तो खाया ही होगा बर क्या आपने कभी केले जैसे आकार वाली कार देखी है ऐसी कार भी मुझूद है इस दुनिया में एक ब्रिटिस इन्वेंटर स्टीव ब्रेट्वेट ने बनाया है इस बनाना कार को इन्होंने एक पिकप ट्रक को एक बनाना कार में बदर डाला जो की काफी शांदार लगती है इस कार में 320 CI Ford V8 इंजन लगा है और इसे बनाने में 17 लैक्स रुपए का खर्चा आया था और ये कार 136 किलोमेटर पर आर तक की स्पीड तक पहुँच जाती है आपने अपनी जिन्दगी में ऐसी कार कभी नहीं देखी होगी इस कार को केवल स्पीड के लिए बनाया गया है ये कार 16.5 मीटर लंबी है और 3.7 मीटर चोड़ी है जिसका वजण 10600 किलोग्राम का है इस कार में टू आफ्टर बर्निंग रोस रोई स्पेड अर्बो फैन इंजन का इस्तमाल किया गया है और ये इंजन केवल बड़े बड़े जेट प्लेंस में ही लगाया जाते हैं तो आप इस कार की स्पीड के बारे में अंदाजा लगा सकते हो 15.05.1997 को इस कार ने 1228 किलोमेटर पर आर की स्पीड टार्गेट को अचीव किया था इसलिए ये कार सबसे हटके और अनोखी कार है Fire Force 3 जेट कार ये कार अनोखी इसलिए है क्योंकि ये एक जेट कार है इस कार को आगे से काफी प्लेन डिजाइन किया गया है ताकि ये हवा को काट सके और जादा से जादा स्पीड तक पहुंच सके इस कार में बहुत ही जादा ताकतवर इंजन का इस्तमाल किया गया है और इस इंजन का नाम विटने J60 है जो कि 10,000 होस पावर जेनरेट करता है और ये कार केवाल 6 सकेंट तक चलने में 120 लीटर्स तेल पी जाती है तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी इसे लाइक और शेयर कीजे और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे